Hello everyone, welcome to podcast. आज के दिन अपने ये देखेंगे कि bank nifty और nifty में किस तरीके की मूवमेंट रही और आगे वाले क्या ट्रेडिंग प्लान्स हो सकते हैं। So first of all start करते हैं nifty से। nifty के अंदर आज बहुत बड़ा गैप डाउन था जो कि मार्केट एक्सपेक्टेड कर रहा था, लेकिन इतना बड़ा गैप डाउन भी एक्सपेक्ट नहीं था कि मार्केट ने नियर अबाउट 16,191 के पास क्लोजिंग दी, जो कि बहुत ही ज़्यादा बियरिश व्यू है। परसों जो रैली आई थी मार्केट के अंदर, उस रैली, कल जो रैली आई थी उस मार्केट, उस रैली, वो रैली भी एक्सपेक्टेड नहीं थी, लेकिन इतनी भयंकर रैली थी कि एक शॉर्ट कवरिंग थी because of the expiry, तो लोगों ने कॉल बाय करके रखा, या फिर नेक्स्ट डे एक अच्छी मूवमेंट, एक फ्लैट ओपनिंग भी रखते तो भी मार्केट के अंदर कुछ सस्टेनेबिलिटी रहती। लेकिन मार्केट ने 300 पॉइंट का गैप डाउन दे दिया, जो कि एक वर्स्ट केस है इस मार्केट को ट्रेड करने का। एक ऐसा सिनेरियो जिसके लिए कोई भी पर्सन सोच भी नहीं सकता कि मार्केट में क्या होगा। Gap down, gap up, gap down, gap up, gap down, gap up. I think so कि this is the time कि अपने मनी को प्रिजर्व किया जाए, बचा जाए मार्केट के अंदर से ट्रेड करने को। I think so कि I also lose too much in the market. इतना लूज कि नियर अबाउट कैपिटल्स के अंदर क्या होता है कि अगर मार्केट धीरे धीरे नीचे आता है तो मार्केट के अंदर हम एडजस्टमेंट्स कर सकते हैं। पुट राइट किया हुआ था, पुट राइट के अंदर अचानक से क्या हो जाएगा कि पुट राइटिंग इतना ज़्यादा इफेक्टिव हो गया, तो सब चीज़ें हैं कि what we are expecting कि सोलह दो सौ के नीचे नहीं जाएगा, सोलह तीन सौ के नीचे नहीं जाएगा, लेट it breaks, और उसने ब्रेक करके काफ़ी ज़्यादा बैंड बजाई। तो it's okay, it's okay, we can manage it. आज के दिन कई दिन ऐसे होते हैं कि जो अच्छे नहीं जाते हैं, लेकिन ऐसा रोज़ नहीं होता है। Now seriously speaking कि मार्केट इतना ज़्यादा वोलेटाइल हो सकता है, इतना ज़्यादा मैंने एक रिकवरी के बारे में भी सोचा, सो डेफिनेटली the वहाँ पे भी मैं रोंग रहा, लेकिन ओवरऑल मार्केट के अंदर सेंटिमेंट्स बहुत ज़्यादा बेकार हैं। यूएस का इन्फ्लेशन डाटा आया है 8.6, जो कि आज के टाइम का सबसे हाईएस्ट है, और साथ ही साथ 8.4 किसी टाइम में हाईएस्ट हुआ था। तो नेचुरल सी बात है, एक क्रूड ऑयल जो है 124 पर बैरल डॉलर, सो इतना महंगा हो गया है। ओवरऑल मार्केट के अंदर जो क्रूड है, एक्साइज ड्यूटी कम होने से गवर्नमेंट को भी कंटिन्यूसली लॉसेज हो रहे हैं। तो कहीं से भी कोई भी उम्मीद नहीं है। हर पर्सन को कहानी पसंद आ गई है, हर पर्सन अब कॉल शॉर्ट करके जाता है बिंदास तरीके से। आज के दिन मार्केट का पी रेशियो जो था वो 0.6%, इट्स वेरी चीप। मतलब इतनी ज़्यादा कॉल राइटिंग हुई है कि उसके मुकाबले सिर्फ और सिर्फ 0.6 क्या हो रहा है, पुट राइट हो रहा है। तो ओवरऑल नेचुरल सी बात है, होल वर्ल्ड are bearish, her person bearish है इस टाइम, और डेफिनेटली ये बहुत गलत सिनेरियो है। मार्केट हर किसी को हर टाइम नहीं देता है। It can expected कि अगर DIIs ने आज थोड़ा सा फोर्स लगा दिया कुछ समय के अंदर तो डेफिनेटली ये सभी लोग ट्रैप हो सकते हैं। मैं आप सभी का कमेंट में वोट पढ़ना चाहूंगा कि आप आज के दिन या आप अब क्या हो, बुलिश हो, बियरिश हो, यानी कि ओवरऑल यही नहीं समझ आ रहा है कि मार्केट में ट्रेंड क्या चल रहा है। आज के दिन 4000 करोड़ की सेलिंग रही, वहीं 2800 करोड़ की DIIs ने बाइंग करी। ये बहुत अच्छी बात है इंडिया की कि इंडिया मार्केट को इतना गिरने नहीं दे रहा है, जबकि ओवरऑल मार्केट के अंदर बहुत ज़्यादा भयंकर क्रैशेस हो चुके हैं। सो नेचुरल सी बात है कि मार्केट, इंडियन मार्केट में दमखम तो है, लेकिन अभी फिलहाल दमखम एक रिटेल professional के लिए, सभी के लिए हानिकारक हो रहा है। कल के दिन ये देखा गया कि FIIs ने सोलह चार सौ पे बहुत ज़्यादा पुट राइटिंग की हुई थी, लेकिन सॉरी कॉल राइटिंग की हुई थी, लेकिन जिस जब मार्केट के अंदर Shortcovering आई तो सोलह चार सौ मार्केट सोलह पाँच सौ चला गया। तो नेचुरल सी बात है FIIs भी वहां पे लॉस में रहे। बड़े इन्वेस्टर्स को लॉस होता है, बहुत कम ऐसी प्रोबेबिलिटी है, लेकिन इस टाइम भी वो मार्केट के अंदर बियरिश हैं और मार्केट कंटिन्यूसली फॉलिंग के अंदर है। जिस टाइम मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं उस टाइम भी SGX Nifty 16,100 के आसपास है, यानी कि गैप डाउन, और असली काम डाउन शुरू हो जाएगा जब डाउ जोन्स चालू हो जाएगा। यानी कि नेचुरल सी बात है, यूएस फ्यूचर भी इस टाइम 400 पॉइंट डाउन है, सब कुछ डाउन है, मार्केट में तहस नहस है। हर बंदा आज पुट बाय करके गया होगा, हर बंदा ने कॉल राइट किया है यहाँ पर ये सोच के कि मार्केट के अंदर बिग गैप डाउन होगा और बिग प्रॉफिट कमाएंगे। होप फॉर द बेस्ट, सब कुछ अच्छा होगा, अच्छा ही होना चाहिए, डेफिनेटली प्रॉफिट्स आने चाहिए। लेकिन मार्केट के अंदर अभी दो दिन का गैप है, तो बिना किसी टेंशन के, बिना किसी कोई भी परेशानी के stay safe at your home, अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करो and enjoy two days definitely. So market scenario क्या रहा है? ऑप्शन चेन बियरिश है, मार्केट का प्राइस एक्शन बियरिश है, my view भी बियरिश ही पकड़ लो, क्योंकि अब कुछ ऑप्शन ही नहीं बचा, जो डाटा हम देखते हैं सब बियरिश ही नजर आ रहे हैं। कहीं पे बुलिश का कोई संकेत है या कोई भी पॉजिटिव न्यूज है? जी है, एक पॉजिटिव न्यूज है। पॉजिटिव न्यूज ये है कि DII आज भी हमारे साथ है जो कंटिन्यूसली बाइंग कर रहे हैं, और अगर उनका बाइंग सिनेरियो सही रहता है और अगर वो बाइंग थोड़े टाइम पीरियड के लिए ऊपर कर देते हैं तो नेचुरल सी बात है कि ये सभी लोग ट्रैप होके मार्केट के अंदर एक रैली और एक्सपेक्ट की जा सकती है। Only this much is the expectation. Monday को यूएस के साथ साथ इंडिया का भी इन्फ्लेशन रेट आउट होने वाला है, जो कि एक दुखद भरी खबर ही समझ लो भाई कि मार्केट के अंदर डाउनफॉल होने हो सकता है। होगा कि नहीं होगा ये तो भाई डाटा देखने के बाद ही पता लगेगा। ओवरऑल मार्केट में हर पर्सन बियरिश है, आप भी बियरिश रहो, पैसा कमाओ एंड एंजॉय your life, लेकिन सेफली I recommend कि अभी मार्केट से थोड़ा सा दूर रहना ही सही है। जो इन्वेस्टमेंट आपकी पड़ी है उसके बारे में चिंता नहीं करनी है कि उस इन्वेस्टमेंट का क्या होगा। India is the well developed growing country, so definitely India के अंदर जो पैसा आपने लगाया वो सभी ग्रो होने वाला है।
So be safe at home, keep enjoy watching this podcast. Thank you for watching, hope you enjoy and like this podcast. So I want कि आप इस पॉडकास्ट को शेयर करो सभी की, सभी के साथ, and thanks for your love. Goodbye, see you.